असलाम वालेकुम आज मुम्ताज रेसिपी में मुम्ताज के किचन में क्या बन रहा है आज मैं बहुत ही आलग रेसिपी बना रही हूँ इसके लिए मैंने ली हूँ ब्रेट ट्रम है और एस्क्रीम स्टीक आप समझ गए होंगे के मैं क्या बना रही हूँ हाँ मैं चिकल लॉ एक चौथा इसे भी थोड़ा कम हल्दी नमक हस्ते जाएका गरम मसाले का पॉरडर है और यह जो है तो चाट मसाला है आधा चमच बारीक कटिवी दो मीडियम प्याज है गाजर है आदी प्यालिस शिम्ला मिर्च बारी कटिवी हरी मिर्च बारी कटिवी कोत्मिर है बारी कटिवी दो मीडियम प्याज है बारी कटिवी और चार मीडियम आलू है बारी कटवा दो अंड एन्डे है और यह आधा कीलो में चिकन ली जिसको मैंने उबाल लीहूं चिर्फ नद़क का पेस्ट और नमक डालकरकर लिए। सबसे पहले इस चिकन को रेशा नहीं करना है इसको मिक्सर में हमने बार governor लेरा है, मैं आपको बताथे को कैसे करते हैं, चिकन को इस तरीके से आपने थोड़ा सा तोड़ दे और इसमें थोड़ा सा थोड़ा करके डालके इसको मिक्सर में पीस लिए इस तरीके से इसको हमने पीस लिए चिकन इस तरीके से हमने रेशा कर लिए हैं अभी इसमें अम यह जो मसाले हैं यह तमाम मसाले इसमें डाल दे दबल करते हैं याही और गाजर शिमला मिर्च हरी मिर्च कोत मिर्च यह डाल दें बारी कटी हुई प्यास तमाम चीज को हम अब अब अच्छे से मिक्स करेंगे जतना बड़ा मिर्च बनाना एक उस हिसाब से लें चैश्ट अब चिकन को युबालने के बाद में आप अच्छे कि लुखे से इसी तरीके से सभं तयार ने हैं दो अंडा है इसमें थोड़ा सा हम नमक डालेंगे लगेगा चिकल लॉलिपॉप को जो हमने सामा तैयार किये मेथड पूरा उसी इंग्रेडियन से आप और भी दो तीन चीजे बना सकते हैं विल्कुल वही है सब कुछ उसका शकल आपने बदलनी है मैं अभी आपको बताती ह आपके लिए सर्प्राइज था वो सर्प्राइज मैं आपको बता रही है आपने इस तरीके से इसको इसमें रोल आउट किये और ब्रेड क्रम लगा दिया इसी चीज से जो मैं सर्प्राइज बता रही हूं आपको चिकन डोनट यह हो गया अपने इसको अंडे में डीप किये और ब्रेड क्रम लगा दिया अपने इस तरीके से सीख की तरह बना ले और इसको भी ब्रेड में रोल कर रही है चोटे-चोटे कोफटे की तरह से कबाब बना ले आप और इसको भी इस तरीके से रोल आउट कर ले अंडे में डीप करके अच्छे से अपने ब्रेड क्रम लगा ले यह देखें चिकन डोनट सीख कबाब कबाब भी कह सकते हैं आप इसे कोफटे भी कह सकते हैं ड्रम स्ट्रीक अब देख सकते हैं एक ही इंग्रेडियन से मैंने चार तरीके के आइटम बनाई हो तेल अच्छा गरम हो गया है अब हम इसको फ्राइ कर लेते हैं एक ही इंग्रेडियन से हमने आज चार चीजे तैयार किये चिकन लॉली पॉप चिकन डोनट चिकन कोफ़ता और चिकन रोल या सीख भी आप इसे कह सकते हैं आप भी इसे बनाएं और मुझे बताएं आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें अल्ला आफिस